गजबज के फदे बलाओ वाहे गुरुजी का खालसा वाहे गुरुजी की फदे हम हर कथा कथागी हम चाकर गोवेंद के ठाकुर मेरा पारा करन करावन सगल बेद सूसत गुरु हमारा करन करावन सगल बेद सूसत गुरु हमारा हक हक अंदेश गुरुगो बेंद सेंग बादशा दरवेश गुरुगो बेंद सेंग बंदूक तारी परपकारी साहब सदगुरु शिरी गुरु गोविन सिंग साहब महराज जी देपावन अस्तान तगत साच खंड शिरी अजूर शिरी अप्चन नगर साविखे बिराजमान गुरु की साजी नवाजी प्यारी साथ संगत जी दरगर दी चली आ रही मर्यादा नूसार सबतो पहला गुरु दी बक्षियों इफते प्रवान करो जी वाह गुरु जी का खाल सा वाह गुरु जी की फते हैं गुरुबाणी दा बचन है पगत पंडार गुरुबाणी लाल गावत सुनत कमावत निहाल गुरुबाणी वेच पगती दे परे पंडारे लाल कीमती पय होय हन पर महरायन ने शर्त रखी गावत सुनत कमावत निहाल ये जेड़ा गुर्बानी दा थाल महराज ने परोश के रख्या होया है पर एस थाल नो जे अपा वेखी जाए ताँ पोख मिटेगी नहीं महराज जी दे बचना जे को खावा जे को पुंचा है इसका होए उधारो जेड़ा एस रसनों मानेगा चक्केगा ओदेते चलेगा ओदाई उधार होवेंगा आप जी अमरतमाई कीरतन दा अनांद मान रहे सी ते दसेरे दे पुरब ते एस पावन अस्थान ते इकत्र होए हा तो साबतों पहला मैं दसेरे बारे कुछ बेंतियां करना चावाँगा करते परक वाहिगरू परमातमा ने सारी स्रिष्टी नो नाव खंडा विच बंडिया है ते आज अपां जित्वे रह रहे हा इनू पहरत वर्ष जा पहरत देश करके आखिया जानदा है ओस तरह ते स्याने लोक इनू देव पुमी साधू संतादी पुमी करके आखिया जानदा एस तरतीनू ते एस पारत वर्ष वेच कई रिशी मुनी पीर पैकामर अवलिय होए हान जिनादे याद वेच आज उनादे तरम दे पैरोकार उनादे तरमनु मननवाले उनादी याद विट ते भार मनाम दे हान जेस तरह बैसाखी हो गया इद दिवाली होली कई ते भार एहो जे हम न वो अपने भुजुरगां दे पीर पैकामरा दे याद ते मनाम दे हा त्रेते दे अवतार श्री राम चंदर जी होए उनाने सीता दे बहाने जिडा अहंकारी रावन सी संत दोखी सी ओस दा संगार कीता एज दे याद वेच हिंदू तारम वेच ओदो तों दसेरे दा पुर्व मनाया जानदा है ते असुदे पहले नव रात रे तो रामायन दे आदारत नाटक कीता जानदा ते दसेरे वाले दिन पुम्ब कर्ण रावन मेग राद इना दे पुतल्यानू साड़या जानदा है ए ते भार जड़ा नाटकी रूबतारन कर चुका सी जिस्वेले दशमेश पिता साहिव सदगुरू श्रीगुरू गोविन सिंग साहिव महराज जी दा अवतार होया महराज ने अपने अवतार दा मुख कारण दस्या के तरम चुलावन संत उबारन दोष्ट दोख्यन पकर पचारन याही काज तरह हम जनमं समझ लेओ साधू सब मनमं जिस वेले कलगी दर पार्शा साहिव श्रीगुरू गोविन सिंग साहिव महराज जी दा एस मात लोग ते आगमन होया अवतार होया ते महराज ने वेख्या सी तरम दे राते जेडे चलन वाले कुराहे पाय गए सब अपना अपना मत तोर दिता अपने अपने पिच्चे चला रहे है Сी जिस वेले महराज ने जिस वेले एस दसेरे दे पुर्भवल विख्या ताखाल से पंत दी अनंध पुरसा विक्षे सिर्जना कीती ते महराज ने एस दसेर दे ते भार नू खाल से ते किरपा कीती शस्त्र अते शास्त्र नाल जोड़ेया शास्त्र का अंदेन गुरबाणी नू ज्यान नू ते शास्त्र ते आप चंगी तरा जान दे हो हुणे हुणे सतकार योग बाबा अवतार सिंग जी दा सनवान कीता गया क्योंके इना ने दश्मेश पिता गुरू गोविन सिंग साहब महराज जी दी बाणी दी जेडिया पोथियान ओ ते यार करवाईया ते बाणी दा बहुत चड़ी कलावज परचार परसार कर दे हन सो कलगी दर पार्शाने दसेरे दे बाहने आपने खाल से नू बाणी अते बाणे शस्त्रा नाल जोड़ेया महराज दे वेले तो ही असुदे पहले नवरात रेतो दशमेश पिता साव शरी गुरू गोविन सिंग साह महराज जी दी बाणी दा पठन पाठन हुंदा सी ओई मर्यादा आज तक चली आ रही तगत साव तेवी रोज रात नो दश्मेश पिताजी दे बाणी दा पाठ होंदा होन भी एस वेले हैड गरंती साव अंदर बाणी दा पाठ कर रहे हैंड क्योंके दश्मेश पिताजी दी बाणी बारे महराज ने आप लिखिया सुने गुंग जो या है सो रसना पावई सुने मूड चितलाए चतरता आवई महराज ने एक थां किया जो एक था सुने अर गावई दूख पाप तह निकट न आवई प्यारे और दश्मेश पिताजी दी बाणी उच इनी शक्ती है उस विच अकाल परक दी उस्तती है ते बीर वास महराज ने पर या जेडा भी कार उस बाणी नूँ पड़दा पहले सिंग जो जंग जो दवास ते जान दे सी ते बाणी दा पाठ करके जान दे सी एक कटना मेंनू चेते आ गई सतकार योग साब का हड़ गरंती ग्यानी हरदीव सिंग जी जिना ने किरपा कीती गुर्मत दी विद्या बक्षिश कीती उना ने एकवारी कताब जो सुनाया एक प्रेमी बॉंबे विचे रहन दा सी ओदे शार शरीर ते कोड हो गया डाक्टरा ने जवाब दे दिता के हुण तेरा बचन दा कोई उपाब नहीं है बस बचा ते एक वाहिगरू रभ कोई दुआ ही बचा सकदी तेनू ते मानविच ओदे विचार आया के मैं समंदर विच्छाल मार के आत्म हत्या कर लवाँ पर मानविच एक ख्याल आया के दशमेश पिताजी दा अस्थान तक सचकन हजूर साब है ओज़ दे एक वारी दर्शन कर लवाँ फिर दर्शन करण तो बाद जाके समुन्दर वुझे छाल माल देवांगा कहनद अन जिस वेल एस अस्थान ते दर्शना वास्ते आया ते कहनद चर्णगंगा कुल खड़ा सी उस वेल मवजूदा महापुरक श्रीमान संत बाबा जुगिंदर सिंग जी मोनी साब जिना दी याद उचे राण सवाई कीरतन हो रहा है ते उना नू मिले आ ते कहन लगा बाबा जी करपा करो मेरी अरदास करो डाक्टरा ने जवाब दे दिता मापुरका ने आख्या जरूर अरदास करांगे गुरू पला करेगा तो एस तरह कर नानक जीरे चले जा उते चाली दिन रहा के वद तो वद श्री जाब साहब दे बाणी दे पाठ कर ते गुरू नानक दे महराज जी दे चर्ण छो प्रावत अस्तान दे जीरे दा जाल चक इश्नान कर कांदेन ओ गुरू क प्यारा बाबा जी दा वचन मन के उते चला गया चाली दिन ओने जाब साहब जी दे लगा तार पाठ करदा रहा कही कही कंटे ते चीरे दा जल अमरत चकदा रहा चाली दिन बाद इत्ते आया ओदे शरीर ते कोई भी खोड़ दी बिमारी ने सी सारा शरीर जेड़ा आरोग हो गया प्यारयों ए बाणी दी बरकतान जिस वेले इत्चे आया फर इत्चे मिल के महरार दे चरनाते अरदास करके बांबे चला गया कही साल बाद जिन्दा रहा ए बाणी दा प्रताप है कलगी दर पारशान अपानू बाणी अते शस्त्रा नाल जोड़िया शस्त्र बारेवी गुरु माराज कहिंदे असकिन पान खंडो खडग तपक्तवर अरतीर सहब सरोही सायची यह हमारे पीर जिते शस्त्र नामंग नमसकार तामंग कलगी दर पारशान अपने बाणी विजवी लिखिया खंडा प्रतमे साज का सब संसार उपाया ब्रह्मा विशन महेर साज कुदरती दा खेलर चाया सिर्जे दानो देवते तन अंदर बादर चाया ताहीं दुर्गा साज का देंता दा नाश कराया शास्तर दी पूजा नो महराज ने मुख रखया ते अपने खाल से नो बक्षिश कीता सो दसरे दा पुरब ओस विले तो महराज दे विले तो मनाया जांदा से एक संग ता दश्मेश पिता जी दे बाणी दा पाड कर दियां ते दसरे वाले देन श्री जाब साब अते रामा उतारदा पाड कीता जांदा ते फिर ओस विले पाड दी समापती तो बाद महला निकल दा सी ए महराज दे विले तो चली आ रही मर्यादा आज तक तक सचकन जूर साब के काम है इतियास विट जिकर अमदा शेरे पंजाब महराजा रणजीत सेंग जिस विले उनादा लाहोर ते राड सी कांदेन महराजा रणजीत सेंग आप पहले नवरात रे तो लाएके आखर तक शस्त्र दी पूझावच लग दे संते बाणी सुन दे संपूरा समाबाड के जिस विले दसेरे दा दिन अमदा सी कांदेन महराजे दे अगवाई विच महला निकल दा सी जिस विच अकाली बाबा फूला सिंग जी हरी सिंग नलवा शाम सिंग अटारी वर गे जोदे जडे आना महराजा रणजीत सिंग दे नाल हुं दे साना उ महला खुले पंडाल वेच जांदा उत्य पहुचन तो बाद जेड़े सिंग सूर मैंन अपने शस्त्रां दे जोहर विक्वाम दे सान शेरे पंजाब महराजा रञण्धीत सिंग परसान हो के उना नो इनाम दिन दे सान ओ मर्यादा शिरेप अंजा महराजा रणधीत सिंग तक चल दी रही हुण आड तक ओ मर्यादा जडिया प्यारे चली आ रही है सद्गुरु पार्शाजी ने अपने खालसे नू सेख नू सेंग नू इन्नी वड़ी आई दित्ती के जैस वेले अनंद पुरसा विखे खालसे दी सिर्जना कीती पाई दिया सिंग जी नू अम्रच काया ते महराज ने स्री साब फड़ाई पाई दिया सिंग जी उना पाँ जंग करना है पाई दिया सिंग करन लगे महराज काम हमारा तोलन तकडी नंगी कर्द कभू नहीं पकड़ी महराज मेरा ते काम तराजू तोलना नंगी मा छुरी नी पकड़ी कदे छुरी उड़ी चिड़ी उड़ी ते मा डर पाऊं तुरकन से कैसे लड़ पाऊं पाई दया सिंजी काण लगे महराज जे मा जंगल वे जानदा चिड़ी उड़ी ते मा डर जानदा सी ते इन्ने वर गे एक एक बकरा खाजान वाले तुरका नाल मा किस तरह लड़ांगा उस वेले कलगी दर पार्शाने आक्या जिनकी जात बर्न कुल नाही सरदारी ना पिखी कदाही उन्हीं को मैं सरदार बनाऊं तब आग गुबिंद सिंग नाम कहाऊं मारान ने प्यारे ओ अपानू सरदारी बक्षी जिड़ा सिक शबद है न ए बहुत प्यारा शबद है तुसी सारे गुर्बानी पढ़न वाले ते सुनन वाले हो गुर्बानी वेच जन भी शबद आया हर जन भी आया साद भी आया संत भी आया ब्रह्म ज्यानी शवद भी आया गुर्मक भी शवद आया पर जड़ा सव तो प्यारा महराग नो शवद लग्याना ओ सिख लग्या क्योंके जनदी व्याख्या पगद कवीर जी ने अपने बानी वज कीती कवीर रूडा है रो बाट का तजमन का अबमान ऐसा कोई दास होए ताहे मिले पुगवान आखिर ते पगद कवीर जी ने कया दिता के पानी वा तो क्या पयासी राताता होए हर जन ऐसा चाहिया है जैसा हर ही होए जन दी व्याख्या ते कलगी दर पार्शा ने भी कीती हर हर जन दो एक हैं विब विचार कछना है जलते उपड तरंग जियों जली ही विखा समाए ते संत दी व्याख्या महराज ने कीती जिनना सास गिरास न वीसर हर नम अमन मंत तानसे सेही नान का पूरण सोई संत ब्रहम ग्यानी बारे व्याख्या महराज ने मन साचा मुक साचा सोई और न पेखा एकस बिन कोई नान का ए लच्छन ब्रहम ग्यान इस तरह सारे शब्द महराज ने वरते पर सेखनों बाद प्यारा शब्द बक्षिश कीता उने उने पिछे दो तेन दिना तो टाडी सेंग कवी शर्जडे जथे लगे हो एसी ते एक गल बार बार कहें दे सी के कलगी दर पार्शा अपने सेखनों साथ साल तक एते उडीग द मेरा बाजा वाला जाने एक गल्वज किन्नी सच्चाई है पर प्यारे हो तुसी रोज बाणी पड़ दे हो महराज ते रोज अपानू बलाओं दे अपा पड़ देना अनंसावेच आवहो सेख सत गुरू के प्यारे हो गावहो सची बाणी आए मिल गुर सिख आए मिल तू मेरे गुरू के प्यारे महराज ते रोज बलाओं दे प्यारे हो सट साल तक पता नहीं बंदे ने रहना है कि नहीं है कोई गल पता नहीं सो सेख जेडा शवद है महराज नो बहुत प्यारा लगा महराज ने एक था आख्या के गुरू सिखा अंदर सत गुरू वरते पाव गुरू सिखा अंदर सत गुरू वरते गुरू सिख दे शवद ही बहुत प्यारे हैं कि जेस सेख दे दर्शन करण दाल गुरू दे आखिया गया है, सतकार योग प्रोफेसर गंगा सिंग जी होए पंत दे बहुत विदवान होए, उन्हादा एक भचन में नो चेते आया, कि वो बाहर यिरोप देश विज गए होए सन एकवारी, उस विले गुर्दवारे गुरु घराम चरैन दा प्रबंद नहीं सीख से होट प्रोफेसर साहब जी दा नेम सी के अमरत विले ओ थोड़ा पैदल चल दे सी, टलन वास्ते निकल गए चार वजे, ते उन्हादी जेडी सिंगनी सी, करवाली सी, अमरत विले उटके बाड़ी पण लगी का अमरे कमरे उच बाढ़के, कांदयान जिस विले ओ बाणी पढ़ कर रही सी, खिड़की वचो किसे ने चाह क्या अवनू देख गया, सवेरे आये प्रोफेसर साहब ते उन्हान आनू आखे आक्या के खिड़की वचो कोई चाह कर रहा सी, ऑटल दे मालक नू दस्या गया, और से विले होटल दे मालक दि जड़ी कर वाजी कोली ही सी, ओ कैन लगी मैं चाह करी सी प्रोफेसर साहब ने पुछिया क्यों उस वेले उन्हें जवाब दिता ना प्यारियों सुनन वाला है उन्हें जवाब दिता के मैं सुनिया सी गुरू के जोड़े सिख हुंदे उ अम्रत वेले उड़ दे ते बाणी पड़ दे मैं वेख रही सी के कच्चे सिख है के पक्के सिख है इस करके मैं चाह करी सी के हुण अम्रत विला हो गया सुत्ते के जाग दे पर मैंनू परुसा हो गया तुसी सच्चे सिख हो प्यारे ओ सच्चे सिख अते चूटे सिख पे की सिख दा एई फिरक है फरक है गुर्सदूर पारशा भी कहन देन गुर्सदूर का जो सिख अखाए सु पलके उठर नाम त्याव है उद्दम करे पलके परवाती इश्नान करे अम्रत सर नाव है फिर चड़ दिवस गुरबा सिख पिलिच स्दूर पारशाति अस्दूर करें और च रलगवर ऑंते बड़ने फिरक चाली के इनकिर हाइए हम पापी गट पाए गुर्षिखा दी तूड क्यों मंगी महराज ने क्योंके प्यारियो गुर्षिखा अंदर सत्गुर वरते गुरू विच अते सेख विच कोई पेद नी रहनदा अपाँ अज कलगी दर पार्शा दे अस्थानते हाजरोए प्यारियो जाने अन जाने पतानी कही ब्यांत गलतियां हो जान दियां जे सेख पूरा हुवे अंदरो पश्चा ताब करें अंदरो अरदास करें कलगी दर पार्शा जरूर जरूर बक्ष लेंदे हन एक कलगीदर पार्शा दे इस्तान ते बैटे उना दे जीवन दे एक बहुत प्यारी कटना चेते आ गई ओ सुना के मैं समापती कर दे वांगा कलगीदर पार्शा मौदा दे मालक बैटे ओ एसन एक सिख ने टाल बेट की ती महराज नो ते महराज ने वेख्या ते आख्या दहोत सोनी टाल सिख कहन लगा महराज मैं आब खड़े रहके तियार करवाई ते इन्नी मजबूत इन्नी पक्किया गोली एदे पार लंग ही नी सगदी फिर दूजी वारी सिख ने आख्या महराज एओ जी टाल तोडे कुल होनी नहीं सद्गुरु पार्शा ने वेख लिया के सूखम अहंकार एदे अंदर आगे क्योंके पूरा सद्गुरु अपने सिख विच अहंकार नहीं रह देंदा क्योंके प्रमात्मा नो भी अहंकार प्यारयों परवान नहीं है ताहीं ते आख्या हो मैं नावै नाल विरोध है दो न बसा एक ठाए महराज ने वेख लिया सिख तीजी वारी कान लगा महराज एदे वर की टाल तोडे कुल नहीं होएगी कलगी दर पारशा कान लगे सिखा प्रमात्मा जे चाहे न किसे दे भी स्वास लाए सगदा जे जे दे विच स्वास नहीं ओ दे भी स्वास पर सगदा ते गुरू भी प्रमात्मा वरगा हुंदा है जे असी गोली चलावांगे ते दे पार लंग जाएगी कानलगा महाराज ये होई नी सगदा सिखनों परुसा आगया हो मैं आगयी कलगी दर पार्शा कानलगे ठीक है सिखा हुन टाल असी रखनी नी तू वापस लेके जा कल सवेरे आवी कपडे विच लपेड के कर विच टाल रखी ना जे सवेले करवाली स्यानी चंगे प्रवार दी सी उन्हें पुछ लेया की गल टाल महाराज नू पेटनी की ती वापस लेके आए हो सिख कानलगा महाराज ने आख्या के कल नू लवांगे नाले परखांगे के गोली एदे पार लंग दी के नहीं लंग दी सेख दी करवाली कान लगी तू किते मथाला लाले आपाओ कि ना दी ब्रोबरी करन लगा तू क्योंके गुरू जड़े न ओ समरा थों देता ही ते आ किया चोजी मेरे गोविंदा चोजी मेरे प्यारया हर प्रभ मेरा मालक करदा ही कि प्यारयो चोजी करदा है करवाली कान लगी तु ये चंगा कामनी कीता समझ आ गई कि मैं ते गलती कर आया महराज दे सामने अंकार विज बोल बोले पर प्यारे ओ जे सचे मन नाल कोई अपनी पूल पश्चा ताब कर लवे मन लवे अरदास कर लेवे ता गुरू भी भक्ष लेंदा बानी विच अंदाना सुध अपराद करता है जेते जन्नी चीत न राखसते ते रामया हम बारक तेरा का है न खंडस अवगन मेरा हुन पश्चा ताब कर लगा ते करवाली नू कर लगा हुन कोई उपाव दस शाम दे वेला सी सिंगनी कान लगी जाके पान सिंगा नू बेंती करके बुलाके लगिया परशादा छका उना तो अरदास करा क्योंके महराज ने बे आखिया इन पंचन में मेरो वासा महराज ने पंचन अपना वासा रखिया है सिंग आये प्रशादा छक्या अरदास कीती बेंती कीती के मैंते बहुत गरीबड़ा सिखां किरपा करो महराज मेरी पैज रखन बस राद सोचांग प्यार याद सवेर होया जी महराज दे कुल आया टाल लेके महराज ने आख्या टाल सामने रख दे एक सिंग नू बंदूक फड़ाई ते आख्या देते निशाना मारो सिंग ने एक गोली मारी टाल नू कुछ भी नी होया वापस गोली आ गई दूजी वारी मारे आट अल टुटी नहीं तीजी वारी मालक ने आप बंदू कला ले अपने हत विच उन कलगी दर पार्शा अपने अथ विज बंदू कला ले न फिर सामने कौन टेक सगदा प्यारे हो सिखने वेखले आद दो वारी ते महाराज ने पैज रख लई चरनाते डिख प्या महाराज करपा करो अवकी बार बक्ष बंदे को महाराज करपा कर असी खते बहुत कमाम दे अंतन पारा पार लेखे कतान चूटिया खिनकिन पूलना हार महाराज पूलना हारे कलगी दर पार्शा कान लगगे गुरसी का अंकार करना नहीं चाहिदा उसे वले महराण ने बंदू कराग दिती ते सिखनों अपने गल ना लालेया प्यारे ओजे अपने तो भी कई वारी जाने अन जाने जे पुला हो गया होण इस दरते आए अपनी गलती दी माफी मंगे जाए सचे दिलो मंगे कलगी दार पार्शा वक्ष लंदे अन राखो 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 किरपातार तेरी शारन तेरे दरवार महराजी दे बचन बोल देयां कई प्रकार दियां गलतीयां हो गया होण गया माफी वक्ष नी क्योंके आपा अरम कीती सी पगदपंडार गुर्बानी लाल गावत सुनत कमावत निहाल गावया सुनिया तिनका हरथाए पवल जिन सदगुर की आग्या साथ सद करमानी कलगी दर पार्शा दे बचन सन एस अस्थान ते आखरी बचन सन पो अपां सारे एक वारी दोरा ये फिर समापती करिये जी सारे आने पिछे बोलना दी अग्या पही अकाल की अग्या पही अकाल की तभी चलायो पंथ तभी चलायो पंथ तभी चलायो पंथ सबसिखन को हुकाम है सबसिखन को हुकाम है सबसिखन को हुकाम है गुरु मान योग्रान्थ गुरु मान योग्रान्थ ए महाराजी दे अंतम बच्चन अन प्यारे आप इना वच्चना ते चलिये कता वचार कर दियां कई प्रकार दियां गल्तिया पुला हो चुक्यान माफी भक्षनी, बचन गुरु का जान के एर्दे चों सावना, गलतियां मेरियां जान के माफी भक्षनी, सारे फिरे कवारी गजवज के आखों फते बलाओ, वाहे गुरु जी का खालु सा, वाहे गुरु जी की फते, फते. गुरूरूप साथ संगत जी, एसन पाईसा पाईराम सिंग जी, तूपिया तकत सचखंड श्री हजूरप चलनकर साहिब जी दे सिंग साहिब, उनादा झालनकर साहिब झाल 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 झाल